बाबा साहिब अंबेदकर की जीवनी भारत को सम्विधान देने वाले महान नेता डॉक्टर भीम राओं अंबेदकर का जन 14 एप्रिल 1891 को मद्ध प्रदेश के छोटे से गाउं में हुआ था डॉक्टर भीम राओं अंबेदकर के पिता का नाम राम जी मालो जी सक्पाल और म माता का नाम भीमा बाई था अपनी माता पिता की चौदवी संतान के रूप में जन में डॉक्टर भीम राओं अंबेदकर का जन महार जाती में हुआ था जिसे लोग अच्छूत और बेहद निचला वर्ग मानते थे बच्पन में भीम राओं अंबेदकर के परिवार के कंपनी के सेना में कारे किया करते थे और उनके पिता ब्रिटिस्ट भारत सेना के मौँ छावनी के सेवा किया करते थे भीम राओं के पिता हमेशा ही अपने बच्चों की सिक्षा पर जोर दिया करते थे वर्ष 1894 में भीम राओं अंबेदकर जी के पिता सेना निर्वित हो और इसके दो साल बाद अंबेतकर जी की मा की मृत्तियों हो गई। बच्चों की देख भल उनकी चाची ने कटिन प्रस्वरी स्थित्यों में रहते हुए किया था। उनसे विशेस नहीं करते थे। उनके कहने पर अंबेतकर जी ने अपने नाम से सकपाल हटा कर अंबेतकर जोड लिया जो उनके गाउं के नाम अंबावडे पर आधारित था। अंबेतकर की प्रतिस्था एक अध्रतिय विद्वान और विधिवित्ता की थी जिसके कारण जब 15 ओगस्ट 1947 में भारत की स्वतंतरता के बाद कॉंग्रस के नेतित वाली नई सरकार अस्तित्व में आई तो उसने अंबेतकर को देश का पहला कानून मंत्री के रूप में से सम्विधान मसौदा समीति के अध्यक्षपत पर न्यूक्त किया गया 26 नवंबर 1949 को सम्विधान सभाने सम्विधान को अपना लिया 14 ओप्टूबो 1956 को नाकपूर में अंबेतकर ने खुद और अपने समर्थकों के लिए एक आपचारिक सारवजनिक समारों का आयोजन किया अंबेतकर एक ने एक बहुत भिच्चु के परारमिक तरीकों से तीन रन ग्रहन और पंशीर और अपनाते हुए बहुत धर्म ग्रहन किया 1948 से अंबेतकर मदू में से पिड़ित थे जून से अक्टूबर 1954 तक वे बहुत ही गहरी बीमारी में रहे इस दोरान वे नेदानिक अफसाद और कमजोरी होती द्रिश्टी से ग्रसित थे 6 दिसंबर 1956 को अंबेतकर जी की मृत्ति हो गई दोस्तो आज भीम राओं अंबेतकर जी का 130 वी जैनती है और उनके जन्म दिन पर उन्हें कोटी कोटी नमन है भीम राओं अंबेतकर हम सभी के लिए एक इंस्पिरेशन है एक हमारे लिए नई रोशनी है जिसे हमें अब पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक शे सब्सक्राइब जरूर करिएगा जैहिंद बंदे मात्रम